Hello friends, welcome to our channel the value knowledge, जिसमें हम आपके लिए कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट नॉलेज लेके आते हैं जो आपको आपके पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में आगे बढ़ने में हेल्प करता है। और दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, और वो है मरने के बाद डेड बॉडी के नाक और कान में रुई क्यों डालते हैं। तो दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोगों ने ये चीज़ ऑब्जर्व की रहेगी कि डेड बॉडी जब रहती है उसके नाक में और कान में रुई डाली रहती है, और इसके पीछे क्या रीज़न है, इसके पीछे कौन से Scientific और Spiritual रीज़न है, ये दोनों रीज़न आज हम आपको एकदम अच्छे से सिंपल लैंग्वेज में एक्सप्लेन करेंगे, जिससे आपका ये जो डाउट है ये क्लियर हो जाए। और अगर दोस्तों आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में प्रिपरेशन कर रहे हो तो हो सकता है क्वेश्चन आपको इंटरव्यू या एग्जाम में आ सकता है, तो आप ये सारी जानकारी अच्छे से याद करके रखो। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों Scientific रीज़न के बारे में। तो आपको पता ही होगा दोस्तों, जब आदमी की मौत होती है तो उसका रिस्पिरेटरी सिस्टम यानी श्वसन की जो क्रिया है वो बंद हो जाती है। इसकी वजह से क्या होता है दोस्तों, अंदर के अंदर बॉडी में एक तरह की गैस निकलती है दोस्तों, गैस बन जाती है और वो हो सकता है नाक या मुंह से निकल जा सकती है, उससे बहुत ज़्यादा बदबू आ सकती है। और आजू-बाजू के लोग हैं जो बैठे हैं वो डेड बॉडी के आजू-बाजू, उन पे इस गैस का असर हो सकता है, वो भी बीमार पड़ सकते हैं। तो इसे रोकने के लिए दोस्तों नाक और कान में जो है वो रुई डाली जा सकती है। और इसके अलावा दोस्तों दूसरा रीज़न ये है कि डेड बॉडी जो होती है दोस्तों, वो अगर थोड़ी भी हिलाते हैं तो उसके अंदर क्या होता है दोस्तों, जो ब्लड रहता है वो जो है उसके जो डायरेक्शन होती है दोस्तों वो चेंज हो जाती है। तो ब्लड या फिर कोई भी पानी जैसा द्रव ये नाक या कान में से बाहर आने के चांसेस बढ़ जाते हैं दोस्तों, जो कि अच्छी बात नहीं है। तो इसे रोकने के लिए भी दोस्तों नाक और कान में रुई जो है वो डाली जाती है। तीसरी चीज़ ये है दोस्तों, आपने देखा होगा जब डेड बॉडी रखी हुई रहती है तो हम नॉर्मल कंडीशन में तो दोस्तों हमारे आसपास अगर कोई मच्छर, कोई मक्खी, कोई भी मॉस्किटो या फिर कोई इंसेक्ट अगर हमारे बॉडी पे यानी नाक या कान के आसपास आता है तो आप हम इमीडिएटली उसे रोकते हैं। लेकिन डेड बॉडी के साथ ऐसा नहीं होता है दोस्तों। तो अगर उसके नाक और कान खुले रहेंगे दोस्तों तो कोई भी इंसेक्ट उसके अंदर जाने के चांसेस बढ़ जाते हैं दोस्तों, जिससे क्या होगा दोस्तों, जिससे वो बॉडी जो है वो जल्दी डिकम्पोज होने की जो चांसेस है वो बढ़ जाते हैं। तो यही सारे Scientific रीज़न है दोस्तों, यही सारी चीज़ों को रोकने के लिए डेड बॉडी के नाक और कान में जो है वो कॉटन यानी रुई डाली जाती है। ये तो हो गए दोस्तों Scientific रीज़न, ये एकदम पूरी थ्योरी है दोस्तों। डॉक्टर भी यही सजेस्ट करते हैं कि आप जो भी बॉडी रहती है उसका जो क्रियाक्रम रहता है वो करने से पहले आपको ये चीज़ें ध्यान में रखनी है दोस्तों, ताकि उसके आजू-बाजू जो भी लोग हैं दोस्तों उनको कोई भी इससे साइड इफेक्ट वगैरह नहीं हो। तो ये सारी चीज़ें अभी आपको पता चल गई कि Scientific रीज़न क्या है। अभी बात करते हैं दोस्तों Spiritual रीज़न क्या है। तो Spiritual रीज़न यही है दोस्तों कि बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना है कि अगर आदमी का जो आत्मा है दोस्तों वो अगर मस्तिष्क से निकलता है तो उसे शांति मिलती है, वो उसके लिए अच्छी बात होती है, उसको इमीडिएटली पुनर्जन्म मिल जाता है। लेकिन अगर ये आत्मा कहीं और जगह से निकलता है, जैसे नाक, कान या फिर कोई भी छेद पकड़ लो आप बॉडी के अंदर से, तो वो उसको जो है वो आत्मा को शांति नहीं मिलती है, उसे पुनर्जन्म मिलने में थोड़ा सा टाइम लगता है और उसकी आत्मा भटकती रहती है, ऐसा मानना है। तो दोस्तों यही चीज़ों के लिए रोकने के लिए दोस्तों उसकी जो आत्मा है वो मस्तिष्क से निकलने के लिए दोस्तों नाक और कान में रुई डाली जाती है, ताकि जो वो आदमी है उसकी आत्मा जो है मस्तिष्क से निकल जाए और उसे शांति मिले और उसे पुनर्जन्म जल्दी से मिल जाए। तो यही एक विचारधारा है दोस्तों Spiritual पॉइंट ऑफ व्यू से, और अपने अपनी विचारधारा है दोस्तों, इसे कोई नकार नहीं सकता या फिर उसे कोई भी ठाम कह के यस नहीं कह सकता। ये अपनी अपनी विचारधारा है दोस्तों और अपने अपनी सोच है दोस्तों। हर लोग अपने अपने तरीके से सोचते हैं, लेकिन रीज़न कोई भी हो दोस्तों, Scientific हो या Spiritual हो, ये जो चीज़ें हैं ये करनी चाहिए दोस्तों, क्योंकि ऑब्वियसली दोस्तों इसके कुछ कुछ भी निगेटिव इफेक्ट्स नहीं है, लेकिन इसके पॉजिटिव इफेक्ट्स ज़रूर है दोस्तों। ये ऐसे करने से यानी डेड बॉडी के नाक और कान में रुई डालने से बहुत सारी चीज़ों को लगाम लग, लगता है दोस्तों, बीमारी फैलने का खतरा भी कम हो सक हो सकता है। और ख़ास करके ऐसी केसेस में दोस्तों, जिस केसेस में जो आदमी रहता है, जो डेड बॉडी रहती है, अगर उसको अगर कोई भी सेवियर डिजीज़ रहेगा लाइक कैंसर या फिर आप कोई भी बाकी की ये पकड़ लो बीमारियाँ, कंटेजियस बीमारियाँ, तो उस केस में तो ऐसा तो करना ही पड़ता है। तो यही सारे रीज़न है दोस्तों, आज हमने आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिए हैं दोनों Scientific और Spiritual पॉइंट ऑफ क्या है। अभी आपको ये सारा Knowledge पता चल गया है। इसके अलावा दोस्तों हमारे चैनल पे हमने आपके साथ बहुत सारा ऐसा वैल्यूबल Knowledge शेयर किया है। आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके टेक्नोलॉजी से लेके हेल्थ तक और करंट अफेयर से लेके जीके तक बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देख सकते हो। तो दोस्तों हमारे videos रेगुलरली देखते रहो, हमारे videos को लाइक करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, जिससे आपको ऐसी वैल्यूबल इन्फॉर्मेशन घर बैठे मिलती रहेगी और आप अपने लाइफ में तरक्की कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो में बस इतना ही था। जल्दी मिलते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, कुछ और इंटरेस्टिंग Knowledge के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।